नमस्कार दोस्तों, JHARKHAND COACHING CLASSES के यूट्यूब चैनल में आप लोगों का स्वागत है। तो उम्मीद करते हैं आप सब बेहतर होंगे। हम लोग जो रसायन शास्त्र का सीरीज़ शुरू किए हैं उसके अंतर्गत हम लोग कुल नौ अध्याय देखने वाले हैं, जिसमें से प्रथम अध्याय हम लोगों का समाप्त हो चुका है। इससे संबंधित एमसीक्यू का वीडियो भी आप लोग का डाल दिया गया है, तो वो वीडियो आप लोग देखिए, उससे आपको समझ में आएगा कि जो भी चीज़ हम लोग पढ़ रहे हैं उससे किस तरह का एमसीक्यू पूछा गया है। तो हम लोग का जो पहला अध्याय था हमारे परिवेश के पदार्थ, उसके बाद जो दूसरा अध्याय है पदार्थों का वर्गीकरण। तो आप लोग कहिएगा कि उसमें भी तो हम लोग वर्गीकरण किए थे, इसमें भी हम लोग वर्गीकरण का ही ये चैप्टर क्यों है। तो अगर कोई इंट्रो वाला वीडियो देखे होंगे तो ये सवाल उनके मन में नहीं आया, लेकिन फिर भी कोई अगर नहीं देखे तो उनके जानकारी के लिए कि पहला वाला जो चैप्टर था उसमें हम लोग पदार्थ के भौतिक गुण के आधार पे यहाँ पे उसका वर्गीकरण किए थे। इसके आधार पे हम लोग पांच अवस्था में उसको बांटे थे, ठोस, द्रव, गैस, प्लाज्मा और बोस आइंस्टीन कंडेंसेट। अब जो हम लोग आधार होगा हमारा वो रासायनिक आधार होगा, यानी कि हम लोग पदार्थ का फिर से वर्गीकरण करेंगे, लेकिन आधार जो होगा वो बदल जाएगा। आधार अब है रासायनिक आधार। तो चलिए हम लोग इसको समझते हैं। तो आप लोगों के सामने स्क्रीन में पानी का एक बॉटल दिख रहा है और यहाँ पे चीनी दिख रहा है। अगर इसको पिछला चैप्टर के अनुसार बांटे तो पदार्थ का ये द्रव अवस्था है पानी, और ये जो है वो ठोस अवस्था है। जब दोनों को आपस में मिला दिया जाता है तो क्या बनता है? शरबत बनता है। ये तो हम लोग जानते ही हैं। इसमें अगर गैस अगर मिला दिया जाए, कार्बन डाइऑक्साइड जैसे गैस को मिला दिया जाए तो कोल्ड ड्रिंक बन जाता है, कोका कोला जैसे चीज़ का निर्माण हो जाता है। तो इन दोनों में अंतर आप देख पा रहे हैं कि ये भी गैस है, लिक्विड है, ये भी लिक्विड है, लेकिन दोनों में कुछ अंतर है। तो हाँ, ये केवल पानी है, लेकिन इसमें पानी, चीनी और गैस तीनों मिला हुआ है। तो ये तो एक कैटेगरी में हम लोग इसको नहीं रखेंगे, इसको तो अलग कैटेगरी में रखना है। अब एक और उदाहरण देखते हैं। एक है कॉपर और दूसरा है जिंक। दोनों धातु हैं, दोनों एक ही प्रकार के परमाणुओं से मिलकर बने हैं। अब ये दोनों को आपस में मिला दिया जाए तो एक तीसरा धातु देखने को मिलता है या मिश्र धातु देखने को मिलता है हमको, जिसका नाम होता है पीतल, ब्रास। और इस तरह से यहाँ पे भी अगर हम कहें कि पीतल भी ठोस है, कॉपर भी ठोस है और जिंक भी ठोस है, लेकिन इसको एक कैटेगरी अगर भौतिक अवस्था के अनुसार अगर हम रखें तो एक ही कैटेगरी में आएगा, लेकिन रासायनिक आधार पे अगर हम बांटें तो ये एक कैटेगरी में आना नहीं चाहिए। क्यों? क्योंकि पीतल जो होता है वो कॉपर और जिंक से बटा। उसी तरह से चीनी और पानी के जैसे ही मिट्टी और पानी, ये भी दो चीज़ों से मिलके बने हैं, मिट्टी और पानी से। तो ये भी एक तरह का मिश्रण है। तो अगर हम इसको दो बड़े भागों में बांटें तो एक वैसे पदार्थ को लेंगे जो किसी के से नहीं मिला है, वो अकेला है, शुद्ध रूप में हमको मिलता है। लेकिन दूसरा जो होता है वो दो पदार्थों के मिलने से बना है, चाहे चीनी पानी हो सकता है, चाहे गैस हो सकता है, चाहे दो धातु के मिलने से पीतल बना है जैसे, या मिट्टी और पानी मिलने से बना है। तो इसको रसायन शास्त्र के अंतर्गत इसको दो कैटेगरी में बांटा जाता है।
आपका रासायनिक आधार पे हम लोग इसको बांटें तो पहला जो कैटेगरी होता है वो शुद्ध होता है। शुद्ध जैसे नाम से ही पता चल रहा है, जिसमें कोई दूसरा चीज़ यहाँ पे मिला हुआ नहीं है। और दूसरा चीज़ होता है मिश्रण, इसमें पता चलता है कि दो से अधिक शुद्ध पदार्थ यहाँ पे मिले हुए हैं। जैसे यहाँ पे शरबत है तो यहाँ चीनी पानी मिला हुआ है, यहाँ कोका कोला जैसे यहाँ कोल्ड ड्रिंक्स है तो इसमें चीनी पानी या ग्लूकोज के साथ साथ यहाँ पे गैस भी मिले हुए हैं। उसी तरह से यहाँ दो प्रकार के धातु आपस में मिले हुए हैं, तब जाके एक मिश्र धातु का निर्माण होता है। तो इस तरह से शुद्ध पदार्थ यानी कि किसी से मिलके नहीं बना है, वो सिंगल है, शुद्ध है, उसमें एक से अधिक पदार्थ आपको देखने को नहीं मिलेंगे। लेकिन मिश्रण क्या होगा, एक से अधिक पदार्थ यहाँ पे देखने को मिलेंगे। जैसे कि यहाँ पे पानी है और दूसरा चीनी, तो पानी अलग पदार्थ, चीनी अलग पदार्थ, इस तरह से यहाँ उदाहरण देखने को मिलते हैं। लेकिन क्या हम शुद्ध पदार्थ को पुनः दो कैटेगरी में बांट सकते हैं और मिश्रण को भी दो कैटेगरी में बांट सकते हैं? क्योंकि शरबत और मिट्टी का पानी एक जैसा तो नहीं दिख रहा है, इसमें कुछ तो डिफरेंट हम देख सकते हैं। उसी तरह से यहाँ पे अगर आप देखिए कॉपर और जिंक जो है, यहाँ पे कॉपर और जिंक एक ही प्रकार के परमाणु से मिलके बना है, लेकिन ये जो चीनी है ये अलग-अलग परमाणुओं के मिल से मिलने से ये बने हुए हैं, यानी C six H twelve O six. तो इसको और इसको एक ही कैटेगरी में तो रख नहीं सकते हैं। तो पुनः इसको दो भागों में हम लोग शुद्ध और मिश्रण पुनः इसको दो भागों में बांटते हैं। तो चलिए पहले शुद्ध पदार्थ को बांटते हैं, फिर हम लोग मिश्रण को बांटने का प्रयास करते हैं। तो जैसा कि अभी हम लोग देखें कि कॉपर किससे मिला है, तो कॉपर के परमाणु से मिल के बना है। जिंक किससे मिला है, तो जिंक के परमाणु से मिला है। लेकिन आपका ये जो चीनी है वो तीन परमाणुओं के मिलने से बने हैं, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से। तो इसीलिए इसको एक अलग कैटेगरी ही रखते हैं। उसके बाद यहाँ पे एच टू ओ जो है जल, ये भी यहाँ पे दो परमाणुओं के मिलने से बना है, तो इसको भी एक अलग कैटेगरी में रखते हैं। कार्बन डाइऑक्साइड में कार्बन और ऑक्सीजन है, तो इसको अलग कैटेगरी। तो इस तरह से दो शुद्ध को हम लोग दो कैटेगरी में बांटते हैं, एक को बोलते हैं तत्व या एलिमेंट और दूसरे को कंपाउंड या यौगिक के तौर पे इसको हम लोग जानते हैं। तो है तो यहाँ तत्व जो होते हैं एक ही प्रकार के यहाँ पे परमाणु से होते हैं। एक चीज़ आप लोग याद रखिएगा, देखिए बेसिक डिफरेंस आप लोग को पता रहना चाहिए, क्योंकि इसी से छोटे-छोटे सवाल आपके बनते हैं और जो कि एग्जाम में बहुत महत्वपूर्ण होते हैं। तो एक ही प्रकार के यहाँ पे परमाणु होने चाहिए, यानी कि अगर यहाँ कॉपर का परमाणु है तो यहाँ से आप उठाइए तो यहाँ पे भी कॉपर का परमाणु मिलेगा और यहाँ पे भी आपको कॉपर का परमाणु। उसी तरह से जिंक का परमाणु यहाँ पे भी मिलेगा और यहाँ पे भी आपको जिंक का परमाणु मिलेगा, कोई अलग चीज़ यहाँ देखने को नहीं मिलेगा। तो इस तरह से एक ही प्रकार के परमाणु से जो भी चीज़ बनते हैं उसको हम लोग तत्व कहते हैं, या जो पदार्थ एक ही प्रकार के परमाणु से मिलने से बने हैं उसको हम लोग तत्व कहते हैं। इसका एक खास विशेषता ये है कि इसको हम लोग तोड़ नहीं सकते हैं, ये सूक्ष्म रूप से आपके पाए जाते हैं। तो ये कुछ खास विशेषता आपको तत्वों को देखने को मिलते हैं। दूसरा चीज़ अगर हम यौगिक के बारे में देखें तो यौगिक जो होता है एक से अधिक तत्वों के निश्चित अनुपात में मिलने से मिलते हैं। एक चीज़ आप लोग ध्यान रखिएगा, ये निश्चित अनुपात अगर आप गड़बड़ा दें तो ये तुरंत जो है वो आपका मिश्रण बन जाएगा। यानी अनुपात को अगर हम निश्चित नहीं रखें तो वो यौगिक यौगिक ना रह के मिश्रण का रूप ले लेगा। इसीलिए कभी भी हम बोले कि यौगिक का जो निर्माण होता है वो किसे होता, कैसे होता है, तो दो तत्वों के निश्चित अनुपात में मिलने से यहाँ पे यौगिक का निर्माण हुआ है।
तो चलिए अब हम लोग यहाँ पे तत्व के बारे में थोड़ा और जानकारी ले लेते हैं। तो तत्व को कहा जाता है ये विभक्त नहीं होता, यानी तोड़ नहीं सकता है, यानी कि पदार्थ का सबसे सूक्ष्मतम रूप जो है वो कौन सा है, तत्व है। जैसे हाइड्रोजन को आप कहिएगा कि यहाँ प्रोटॉन और न्यूट्रॉन में तो तोड़ ही सकते हैं, लेकिन प्रोटॉन न्यूट्रॉन का कोई स्वतंत्र अस्तित्व नहीं है। तो हाइड्रोजन जो होता है वो पदार्थ का सबसे सूक्ष्मतम कण माना जाएगा। या हीलियम, तो हीलियम तत्व का सबसे सूक्ष्मतम कण कौन है, परमाणु है। हीलियम का, लिथियम का लिथियम है, नियॉन का नियॉन है। तो इस तरह से जैसे आयरन था यानी कॉपर था या लोहा था, जो भी चीज़ है तो वो एक ही प्रकार, कॉपर किससे मिलके बना है तो कॉपर परमाणु से मिलके बना है, लोहा किससे मिलके बना है तो लोहा के परमाणु के मिलने से बना है। लाखों करोड़ों अरबों लोहा के परमाणु मिले होंगे तब जाके एक तत्व आपका लोहा देखने को आपको आंखों से जो कि आप देख पाते हैं उस तरह का तत्व आपको देखने को मिलता है। तो इसका उदाहरण क्या है, कॉपर हो गया, जिंक हो गया, लोहा हो गया, हाइड्रोजन, पारा, इस तरह के जो भी चीज़ है जिसको और हम फर्दर तोड़ नहीं सकते हैं और वो एक ही प्रकार के परमाणुओं से मिलकर बनते हैं, तो उसको हम लोग तत्व के नाम से जानते हैं। तत्व को अगर बांटा जाए तो उसको हम लोग अभी तक कुलाल, कुल मिला के हम लोगों को 118 तत्वों के बारे में हम लोग को जानकारी है, जिसकी जो कि पीरियोडिक टेबल में आपका देखने को मिलता है। इन तत्वों को तीन कैटेगरी में बांटा गया, एक को धातु बोलते हैं, दूसरा को उपधातु और तीसरा को अधातु के नाम से हम लोग जानते हैं। तो धातु उपधातु के बारे में हम लोग को तो पढ़ना ही है, एक पूरा चैप्टर पढ़ना है, लेकिन थोड़ा बहुत आप लोग को आइडिया होना होगा कि धातु जो होते हैं वो मैलिएबल होते हैं, डक्टाइल होते हैं। मैलिएबल कहने का मतलब है कि इसको छोटे से फॉइल के रूप में, जैसे एल्युमिनियम का फॉइल होता है, बहुत पतला किया जा सकता है। डक्टाइल कहने का मतलब हो गया कि इसको हम लोग जो होता है तार के रूप में कन्वर्ट कर सकते हैं, जैसे बहुत पतला तार, सोना का कहा जाता है कि इसको हम लोग लगभग एक ग्राम में हम लोग दो किलोमीटर के आसपास लंबा तार इससे हम लोग बना सकते हैं औसतन। और इस तरह से उपधातु जो होता है वो क्या होता है, तो उपधातु धातु और अधातु के जो गुण दिखाई देते हैं, गुण दोनों के गुण वहाँ पे जो मौजूद रहते हैं तो उसको उपधातु कहते हैं। ये आपको पूछा जाता है उपधातु कौन कौन से हैं, बोरोन है, सिलिकॉन है, जर्मेनियम, आर्सेनिक, टेलेरियम है आपका, उसके बाद आपका पोलिनियम है। तो इसको याद रखिएगा। और अधातु जो है वो गैसीय फॉर्म में जनरली देखने को मिलता है, जैसे कि आपका ऑक्सीजन हो गया, फ्लोरीन हो गया, इसके बारे में डिटेल हम लोग पढ़ेंगे। भंगूर होते हैं, जैसे कार्बन है, कार्बन कोयला को अगर आप हथौड़ा से मारे तो वो क्या हो जाता है, चूर हो जाता है, लेकिन आप लोहा को मारे तो वो चूर नहीं होता, वो चपटा होते जाता है। तो इस तरह से बहुत सारे डिफरेंस है जो कि हम लोग धातु अधातु के चैप्टर में हम लोग वहाँ पे डिटेल से यहाँ पे उसको समझने का प्रयास करेंगे। धातु का अपना एक विशेष चमक होता है, लोहा का अपना चमक है, एल्युमिनियम का अपना चमक है, सोना का अपना चमक होता है। अब हम लोग यहाँ पे जो शुद्ध पदार्थ में हम लोग बांटे थे उसमें तत्वों के बारे में तो देख लिए थे, अब हम लोग समझते हैं यौगिक के बारे में, जो कि शुद्ध पदार्थ का ही ये एक रूप है। तो यौगिक के बारे में कहा जाता है कि रासायनिक और वैद्युत रासायनिक प्रतिक्रिया द्वारा, द्वारा घटक तत्वों में विघटित किया जा सकता है, यानी कि एच टू ओ को हम लोग हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में तोड़ सकते हैं। देखिए ये आपका बहुत आसान विधि नहीं होगा, लेकिन फिर भी आखिर ये बना किससे है, तो हाइड्रोजन से और ऑक्सीजन से, तो इसको हम लोग अलग किया जा सकता है। उसी तरह से कैल्शियम ऑक्साइड है, तो कैल्शियम ऑक्साइड बिना बुझा हुआ चूना है, तो कैल्शियम और ऑक्साइड से मिलकर बना है। C six H twelve O six आपका ये चीनी है। तो इस तरह से इसको हम लोग कह सकते हैं कि ये एक से अधिक तत्वों के मिलने से इनका क्या हुआ है, निर्माण हुआ है। लेकिन आपको बस इतना याद रखना है कि ये जो अनुपात है वो निश्चित अनुपात होना चाहिए, और निश्चित अनुपात के साथ साथ यौगिक के और भी कुछ गुण होते हैं, उसको एक एक करके हम लोग यहाँ समझने का प्रयास करते हैं। तो यौगिक के गुण को समझने के लिए सबसे पहले एक उदाहरण लेते हैं, जैसे कि यहाँ पे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन एस से मिलके एच टू ओ बना है, तो एच टू ओ का जो गुण होगा वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के गुण से जो होगा वो भिन्न होगा, यानी कि इसका गुण अलग होगा और इसका गुण अलग होगा, और इन दोनों के मिलने से जो जल है उसका गुण जो बनेगा वो बिल्कुल ही अलग होगा। यानी कि यौगिक जिस भी तत्वों के से मिलके बनते हैं उन तत्वों से इनका गुण जो होता है वो भिन्न होता है। अब पानी हाइड्रोजन के जैसा टेस्ट थोड़ी देगा या ऑक्सीजन के जैसा थोड़ी लगेगा, इसका आप एक अलग ही टेस्ट होगा। उसी तरह से आप मान के चलिए चीनी बना है तो चीनी ना तो ऑक्सीजन के जैसा लगेगा, ना तो हाइड्रोजन के जैसे, ना तो कार्बन के जैसे। इन तीनों का जो गुण होता है वो समाप्त हो जाता है और एक नया ही गुण आपको देखने को मिलता है। तो इस तरह से ये चीज़ को आपको ध्यान में रखना है। उसके साथ साथ यहाँ पे एक चीज़ और याद रखना है कि इनका जो मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट जो होता है वो आपका यहाँ पे निश्चित होगा। रीज़न क्या है कि देखिए यहाँ पे हाइड्रोजन हाइड्रोजन यहाँ पे मिला है, तो हाइड्रोजन हाइड्रोजन जो होता है इसका जो भी एक, एक ही प्रकार के तत्व हैं, तो एक ही प्रकार के तत्व हैं तो इसका अनुपात क्या होगा, वो निश्चित होगा। और अनुपात जब भी निश्चित होगा तो बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट जो होता है वो भी निश्चित ही होता है, वो अलग-अलग नहीं हो सकता। जैसे आप एच टू ओ का ही उदाहरण ले लीजिए, एच टू ओ का कितना होता है, हंड्रेड डिग्री सेल्सियस आपका इसका बॉइलिंग पॉइंट होता है, जीरो डिग्री सेल्सियस का मेल्टिंग पॉइंट होता है। तो ये एक यौगिक है, तो यौगिक का आपका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट जो होता है वो निश्चित होता है। तो यौगिक जो होते हैं वो दो प्रकार से बने होते हैं। एक तो एक ही प्रकार के परमाणु जब आपस में रिएक्ट करते हैं, जैसे ये सिंगल बॉन्ड से बना है, यहाँ पे यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन का शेयरिंग हुआ है, कोवैलेंट बॉन्ड बना है, तो यहाँ पे डबल बॉन्ड बना है, यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड बना है। तो इस तरह से आपस में अगर दो तत्व अभिक्रिया करते हैं और दोनों तत्व एक ही प्रकार एक ही अणु होते हैं तो हम लोग उसको बोलते हैं कि एक ही प्रकार के अणुओं से मिला हुआ ये यौगिक है। और लेकिन अगर यहाँ पे सॉरी परमाणुओं से मिला हुआ ये यौगिक है, अगर यहाँ पे दो अलग-अलग परमाणु के मिलने से एक नए यौगिक का निर्माण होता है तो इसको हम लोग कहते हैं कि भिन्न-भिन्न परमाणुओं के मिलने से ही ये यौगिक का निर्माण हुआ है। तो इस तरह से जो यौगिक है एक ही प्रकार के तत्वों के मिलने से भी बन सकते हैं और विभिन्न प्रकार के तत्वों के या दो या दो से अधिक प्रकार के तत्वों के मिलने से भी यहाँ पे बन सकते हैं। अब हम लोग यहाँ पे जो मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट के बारे में बात कर रहे थे, उससे पहले एक चीज़ और हम लोग यहाँ समझते हैं कि जो भी रासायनिक अभिक्रिया होता है तो उसमें हम लोगों को यहाँ पे ऊष्मा देखने को मिल सकता है, यानी कि ऊष्मा का उत्सर्जन या अवशोषण यहाँ पे देखने को मिल सकता है। जैसे यहाँ पे मैग्नीशियम का फीता जो कि आपको टेंथ क्लास का बुक में देखने को मिल सकता है, पहला चैप्टर का पहला ही पेज में आपको देखने को मिलेगा। इसको ऑक्सीजन की उपस्थिति हम जलाते हैं तो मैग्नीशियम ऑक्साइड मिलता है और इसमें हमको क्या मिलेगा, ऊष्मा देखने को मिलता है, ऊष्मा हम उत्सर्जित होता है। तो यहाँ पे ऊष्मा का क्या हो रहा है, उत्सर्जन। उसी तरह से चूना पानी हम लोग लाते हैं, जैसे कि कैल्शियम आपका हो गया, कैल्शियम ऑक्साइड हो गया। कैल्शियम ऑक्साइड को अगर हम जल में डालें बिना बुझा हुआ चूना से तो हमको क्या मिलेगा, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड देखने को मिलता है। और इसके साथ साथ ऊष्मा यहाँ पे आपको देखने, पानी यहाँ पे क्या होना शुरू हो गया, खौलना शुरू हो गया। तो यहाँ पे जब भी रासायनिक अभिक्रिया यानी दो तत्व जब आपस में या दो यौगिक जब आपस में मिलते हैं तो यहाँ पे ऊष्मा का उत्सर्जन या उसका अवशोषण हो सकता है। तो ये रासायनिक अभिक्रिया का एक महत्वपूर्ण गुण है। उसके बाद हम लोग यहाँ पे अभी तक जो देखे उसमें देख चुके हैं कि एक शुद्ध पदार्थ होता है, दूसरा यहाँ पे हम लोग उसको मिश्रण के तौर पे देखने का प्रयास किए। ये भी शुद्धि है, लेकिन एक जो होते हैं एक ही प्रकार के परमाणुओं से देख देखने को मिलते हैं और यौगिक जो होते हैं वो अलग-अलग परमाणुओं से देखने को मिलते हैं, मिलने से बनते हैं। और मिश्रण जो होते हैं ये दो पदार्थ के मिलने से इस इन मिश्रणों का निर्माण हुआ है। अब हम लोग मिश्रण के बारे में थोड़ा बहुत समझने का प्रयास करते हैं। तो मिश्रण क्या होता है, नाम से ही पता चल रहा है, दो तत्व आपस में मिलेंगे या दो यौगिक आपस में मिलेंगे तो उससे मिश्रण होता है। जैसे कि अभी तक हम लोग जो भी फोटो में देखे वहाँ पे ये मिश्रण, लेकिन फिर से इसको अगर दो कैटेगरी में बांटना पड़े तो हम इसको दो कैटेगरी में, एक को समांगी और एक को विषमांगी के तौर पे यहाँ पे बांट सकते हैं। समांगी यानी कि आपका होमोजेनियस करके यहाँ पे हम कह सकते हैं, यानी कि ऊपर से नीचे आपका जो होगा यहाँ पे जो कण होंगे वो आपस में इक्वली डिवाइडेड होंगे या बटे हुए होंगे। जैसे चीनी और पानी के बीच में चीनी का और पानी का जो अनुपात होगा, आप ऊपर वाला में लीजिएगा, घोलने के बाद ऊपर वाला से एक चम्मच चीनी उठाइए या नीचे से एक चम्मच चीनी उठाइए, दोनों का मिठास सेम रूप से होगा। यानी कि यहाँ पे चीनी जो है ऊपर से नीचे समान मात्रा में इक्वली पूरी तरह से वहाँ पे घुले हुए हैं, कहीं पे ज़्यादा कहीं पे कम नहीं है। लेकिन मिट्टी में यहाँ पे देखिए, यहाँ पे कहीं पे ज़्यादा दिखाई दे रहा है मिट्टी का कण और कहीं पे आपका यहाँ पे कम दिखाई दे रहा है। तो जहाँ पे इस तरह से कहीं ज़्यादा कहीं कम फैले हुए हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं हेट्रोजीनियस, या आपका यहाँ पे इसको हम लोग क्या बोलेंगे, विषमांगी बोलते हैं। नाम ही है विषमांगी, मतलब जो समान नहीं है। समांगी कहने का मतलब क्या हो गया, समान रूप से फैले हुए हैं। तो इस तरह से इसको दो कैटेगरी में हम लोग बांट दिए। अब हम लोग यहाँ पे मिश्रण के गुण को देखते हैं और उसमें सबसे पहले समझते हैं मिश्रण का, जैसे हम लोग देखें कि यौगिक का मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट तो समान होता है, तो क्या मिश्रण का भी मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट समान होना चाहिए? नहीं। क्यों? क्योंकि यहाँ पे मिश्रण जो होता है उसमें अनुपात जो होता है वो निश्चित नहीं होता है, और कोई चीज़ का अगर अनुपात निश्चित नहीं हो तो उसका बॉइलिंग पॉइंट और मेल्टिंग पॉइंट वो फिक्स आपका नहीं होगा। क्यों? क्योंकि दोनों जो पदार्थ से मिलके वो मिश्रण बना है, दोनों का बॉइलिंग पॉइंट या मेल्टिंग पॉइंट दोनों का क्या होगा, डिफरेंट होगा। जैसे यहाँ पे देखने को मिल रहा है कि जल का बॉइलिंग पॉइंट जो होता है हंड्रेड डिग्री सेल्सियस है और वही नमक का जो बॉइलिंग पॉइंट है वो चौदह सौ पैंसठ डिग्री सेल्सियस है। अगर दोनों को मिला दिया जाए तो सेम टेम्परेचर में ये बॉईल नहीं करेगा। और इसीलिए यहाँ पे हम कहते हैं कि अगर यहाँ कोई अशुद्धि डाल दिया जाए, पानी में कोई अशुद्धि डाल दिया जाए, तो उसका मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट दोनों जो होता है वो चेंज हो सकता है। तो हम लोग यहाँ पे आपको जो सवाल पूछा जाएगा वहाँ पूछा जाएगा कि अगर नमक यानी अशुद्धि को पानी में डाला जाए तो उसका मेल्टिंग पॉइंट जो होता है वो कम होगा या बढ़ेगा। तो इसका मेल्टिंग पॉइंट जो होता है वो कम हो जाता है। इसका रीजन क्या हो जाता है कि टेम्परेचर कम हो जाता है, यानी कि जो जीरो डिग्री है सेल्सियस था वो घट के हो सकता है माइनस पाँच डिग्री सेल्सियस हो जाए। इसीलिए देखिए जहाँ पे बर्फ़ वाले इलाके हैं वहाँ पे रोड को साफ़ करने के लिए नमक का यहाँ पे घोल दिया जा रहा है या नमक यहाँ पे छिड़का जा रहा है और उसके बाद साफ़ किया जा रहा है। तो जो यहाँ पे मान चलिए वा, वातावरण का टेम्परेचर जो है माइनस पाँच डिग्री में है, तो माइनस पाँच डिग्री में तो पूरे जल जो है वो ठोस रूप में आ गए, लेकिन नमक डाल दिए हैं, डाल के उसको साफ़ किया जा रहा है तो माइनस पाँच डिग्री सेल्सियस का मेल्टिंग पॉइंट आ गया है, तो वो घुलना क्या हो जाएगा, बंद शुरू हो जाएगा और इस तरह से मेल्ट होना शुरू हो जाएगा तो वो आराम से घुल जाता है। तो इस तरह से यहाँ पे इसका ये जो मेल्टिंग पॉइंट है वो जो होता है वो कम हो जाता है, लेकिन बॉइलिंग पॉइंट क्या हो जाता है आपका, बढ़ जाता है। इसके पीछे रीज़न क्या है, तो इसके पीछे रीज़न यहाँ पे देखिए, देखिए यहाँ सौ डिग्री बॉइलिंग पॉइंट है और इसका चौदह सौ, तो दोनों को आपस में मिला दिया जाएगा, यहाँ पे दोनों को मिला दिया जाएगा तो ऑब्वियस है इसको मेल्ट होने में ज़्यादा टाइम लगेगा, सॉरी बॉईल होने में इसको ज़्यादा टाइम लगेगा और इसको कम टाइम लगेगा। तो दोनों को जब आपस में मिला देंगे तो दोनों जब मिल जाएगा तो दोनों का जो बॉइलिंग पॉइंट होगा वो तो ज़्यादा होना ही होना है। अब हम लोग यहाँ पे देखते हैं कि ये रीजन क्या हो रहा था। तो फ्रीजिंग क्यों हो रहा था, जैसे प्योर वाटर है आपस में ये ठंडा हो रहा था, जीरो डिग्री में आइस बन गया कम ही टेम्परेचर में, लेकिन इसके बीच में जैसे एन ए सी एल यहाँ पे नमक डाल दिया गया, अब इस नमक को निकलने में टाइम लगेगा, यहाँ पे क्या लगेगा, टाइम लगेगा, यहाँ पे ज़्यादा एनर्जी इसको कम करना होगा तब जाके ये यहाँ से अलग होंगे और ये आपस में फ्रीज यहाँ पे हो सकते हैं। ये पाँच डिग्री से माइनस पाँच डिग्री सेल्सियस में तक जाना होगा तब जाके ये बाहर निकलेगा, नहीं तो इनके बीच का स्पेस को ये क्या कर देता है, बढ़ा देता है। टेम्परेचर कम होगा तो इनके बीच का आकर्षण बल जो होगा वो धीरे धीरे बढ़ने लगेगा और इस तरह से ये कण जो है बाहर से पिचक के निकल जाएंगे और उसके बाद ये आपस में ठोस का रूप ले लेगा। तो इस तरह से यहाँ पे मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट के बारे में दिया गया है। तो रासायनिक संरचना के आधार पर जो अभी हम लोग पढ़े, शुद्ध पदार्थ को तत्व और यौगिक के रूप में और मिश्रण को समांगी और विषमांगी के रूप में बांटा गया है। तत्व जो होते हैं एक ही प्रकार के परमाणुओं से बने हुए होते हैं और इसको तोड़ा नहीं जा सकता है, सूक्ष्मतम रूप होते हैं। यौगिक जो होते हैं वो विभिन्न तत्वों के मिलने से, निश्चित अनुपात में मिलने से यौगिक का निर्माण होता है। समांगी और विषमांगी में चीनी पानी जैसे यहाँ पे जो मिश्रण होते हैं वो इक्वली रूप में डिवाइडेड होते हैं, सब जगह इक्वल रूप में मिलते हैं। विषमांगी में कहीं पे ज़्यादा और कहीं पे आपको कम देखने को मिलते हैं। तो इस तरह से हम लोग रासायनिक अभिक्रिया या मिक्सचर के बारे में देखें। अब मिक्सचर जो होता है यहाँ पे उसके कुछ प्रकार हैं, जैसे ठोस और ठोस है तो सोडियम क्लोराइड और अमोनियम क्लोराइड, या चीनी और मिट्टी, या मिट्टी और बालू हो गया, कोई भी चीज़ आप देख सकते हैं, दोनों ठोस ठोस का मिश्रण है। ठोस और ठोस, ठोस और द्रव का मिश्रण क्या हो गया, चीनी और पानी। ठोस और गैस का क्या हो गया, मिट्टी और वायु। द्रव और गैस का क्या हुआ, जल में घुला हुआ ऑक्सीजन। जैसे मान के चलिए तालाब में है, वहाँ जीव जंतु रहते हैं तो उसको तो ऑक्सीजन मिल रहा है ना, वहाँ पे बहुत सारा कार्बन डाइऑक्साइड गैस छूटा जा रहा है, तो इस तरह से वहाँ पे पानी में आपका वहाँ ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, नाइट्रोजन जैसे गैस भी मिलते हैं। गैस गैस का पूरा वायुमंडल हम लोग को गैस गैस का मिश्रण ही होता है, देखने को मिलता है। द्रव द्रव जल में आप अल्कोहल डाल दीजिए, दारू डाल के डाल के पी लेता है आदमी, उसके बाद आपका पानी में आप दूध मिला दीजिए, तो ये सारा जो उदाहरण होगा वो मिश्रण के प्रकार होगा। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इस मिश्रण को अलग करने का तरीका पढ़ेंगे और इस तरह से अगला वीडियो हम लोग हाथ से चुनकर, चलनी से छानकर, थिराना, छानना, चुंबकीय पृथक्करण, ऊर्ध्वपातन, वाष्पन, ये सब प्रक्रिया के बारे में थोड़ा बहुत समझेंगे कि कैसे एक मिश्रण को दूसरे मिश्रण से, एक मिश्रण में जो भी बने हैं अलग-अलग यौगिक या तत्व, उसको कैसे हम लोग इसको अलग कर सकते हैं। तो आप लोग वीडियो को देखते रहिए। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लग रहा है तो शेयर कीजिए। धन्यवाद।